हेलो स्टूडेंट्स, तो हमारी मैप सीरीज का अगला वीडियो आपके साथ लेकर हम आए हैं। इंडिया के मैप्स या भारत के मानचित्र से हम उसका पूरा भूगोल समझेंगे, ठीक है। आ, मैं विजेंद्र चौधरी आपका फिर से स्वागत करता हूं CSE प्लेटफॉर्म पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करके ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिसे भी ये इस तरह के वीडियोस की ज़रूरत है, परीक्षा में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं और टॉपिक्स को अच्छे से समझना चाहते हैं। तो देखते हैं मैप्स की स्टडी आखिर इंपॉर्टेंट क्यों है। मैं पहले आपको ये बता दूं थोड़ा सा कि आज थोड़ा सा मैं फास्ट जाऊंगा, इस वीडियो को हम थोड़ा सा छोटा बनाने की कोशिश करेंगे और अगर आपको कहीं भी डाउट लगता है तो आप उसे पॉज कर लीजिए, अच्छे से समझिए, फिर आगे बढ़िए। या फिर मेरा ये एक सजेशन है कि आप उसे फिर से रिवाइज कर सकते हैं पूरे के पूरे वीडियो को, ठीक है। चलिए, तो ये हमें समझ में आएगा क्यों महत्वपूर्ण है मैप्स को पढ़ना, इंपॉर्टेंट क्यों है, क्या इस तरह के प्रश्न या इससे रिलेटेड प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, क्या इस स्टडी से हम अच्छे नंबर ला सकते हैं। हमारा फाइनल गोल तो वही है ना, अच्छे से अच्छे मार्क्स प्राप्त करना। तो चलिए देखते हैं, कुछ पिछले सालों में पूछे गए प्रश्न देख लेते हैं। जिन सभी प्रश्नों के उत्तर मैं आपको इस लेक्चर के एंड में दूंगा, ठीक है। तो हम अच्छे से पहले सारे मैप्स की स्टडी करेंगे, भारत को अच्छे से समझेंगे और फिर इन प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। कुछ आर्टिफिशियल लेक पूछी है आपसे, फिर किसी UPSC 2018 में पूछा था कि दिल्ली से लॉन्गिट्यूड यानी जो आपका देशांतर होता है उस रेखा के हिसाब से सबसे करीब शहर कौन सा है, बेंगलुरु, हैदराबाद, नागपुर या पुणे में से, ठीक है। ये भी मैप की स्टडी से आपको समझ में आ सकता है। और कौन सी सदर्न मोस्ट सिटी है, यानी अगर हम लैटिट्यूड देखें, जो मैंने लैटिट्यूड समझाया था, उसको अगर आपका अंदाज़ा है, आपने मैप में अच्छे से पढ़ा है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी दक्षिणतम शहर है। अब इनमें से कौन सी नदियां डेल्टा का निर्माण करती है, तो ये भी मैप्स की स्टडी से और indian geography जो है उसकी स्टडी से हम अच्छे से इसका आंसर कर सकते हैं। मैं आखिरी में आपको इसका आंसर बताता हूँ। तो चलिए सबसे पहले आप देख लीजिए फिजिकल फीचर्स, कुछ भौतिक विशेषताएं। अब इसमें आप सिर्फ कलर्स की स्टडी कीजिए, ठीक है। मैं आपको बस कलर बताऊंगा। जो सबसे नीचे है, जो सबसे निचला हिस्सा है, जैसे मान लीजिए ये मैं एक छोटा सा बनाता हूँ, ये निचला हिस्सा है, ये थोड़ा ऊपर और ये बहुत ऊपर वाला हिस्सा। तो जो सबसे निचला हिस्सा है ना, समतल मैदान जैसा प्लेन्स, वो है ग्रीन कलर यहाँ पर। जो थोड़ा सा उठा हुआ हिस्सा वो है येलो और रेडिश टाइप का है, और जो बहुत ज़्यादा ऊपर है वो है ब्राउनिश और ग्रेश कलर उसका, ठीक है। थोड़ा भूरा सा कलर होगा, थोड़ा ग्रे कलर होगा। तो अब आप इस मैप को अच्छे से बस दिमाग में फिट करिए कि कौन सा कलर आपको कहां पर क्या इंगित कर रहा है। बस अब अच्छे से हम जब इसे देखेंगे आगे डिटेल्स में तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक एक फीचर्स को हम आगे देखेंगे। कुछ बेसिक डिवीजन देख लेते हैं। तो ये है पहला डिवीजन जो पहाड़ी क्षेत्र है, है ना, हिमालयाज वाला क्षेत्र, पूरे पूरे माउंटेनियस रीजन है। ये है हमारा दूसरा रीजन जो है पूरा समतल मैदानों वाला, नॉर्दर्न प्लेन्स। फिर नीचे हम देखते हैं यहाँ पर कुछ एक उच्च भूमि यानी सेंट्रल हाईलैंड्स हमें दिखाई दे रहे हैं।
फिर यहाँ पर हम देखते हैं लेफ्ट साइड में जब आते हैं यानी पश्चिमी तरफ, तो यहाँ पे पश्चिमी वेस्टर्न कोस्ट है। उसी तरह उसका पैरेलल यहाँ पे ईस्टर्न कोस्ट है, है ना, पूर्वी तट, और यहाँ पर हो गया पश्चिमी तट, ये पूर्वी तट, और बीच का ये जो ट्रायंगल जैसा हिस्सा है ये हो गया आपका प्लेट्यू, पेनिनसुलर प्लेट्यू या आपका सदर्न इंडियन प्लेट्यू, ये सब मिला के इसे जो पठारी रीजन है वो हो गया। ठीक है, बेसिक डिवीजन आपको समझ में आया, अच्छे से मैप को थोड़ा सा दिमाग में फिट किया। अब देखते हैं इसके डिटेल्स। तो ये है हमारा सबसे पहले उत्तरी क्षेत्र। अब उत्तरी क्षेत्र में पूरी की पूरी ये जो हिमालय से एक दीवार जैसी बन रही है, जिसने भारतीय सबकॉन्टिनेंट या भारतीय उपमहाद्वीप को एक अलग ही विशेषता दी है, इसको आपको अच्छे से समझना है। यहाँ ऊपर है चाइना, ये टियानशन पर्वत श्रृंखला, यहाँ पर है पामीर नॉट, जहाँ से बहुत सारे हिंदू कुश और काराकोरम और हिमालय सब निकलते हैं, एक गिठान जैसी है। और ये जो आपको टाइबेटन प्लेटू दिख रहा है, इसे बोलते हैं रूफ ऑफ द वर्ल्ड, यानी इस दुनिया की पूरी छत है, सबसे ऊंचा पठार है ये दुनिया का, टाइबेटन प्लेटू। अब आपको समझ में आया हिमालय कहाँ से कहाँ तक कैसे रन कर रहा है, इधर से यहाँ तक, और आपको कुछ पहाड़ी क्षेत्र यहाँ भी दिखाई दे रहे होंगे, जिसको हम डिटेल्स में भी देखते हैं। तो ये है हिमालय यहाँ से यहाँ तक, ये पूर्वी हिमालय, ये आपका पश्चिमी ऊपरी हिमालय, और ये जो नीचे आप देख रहे हैं ये पहाड़ देखिए रन कर रहा है पूरा अलोंग दिस आइलैंड्स भी। तो ये एक तरह से पूरा एक चेन है आपको दिखाई देगी। ये क्यों हुई है? आप जानते हैं कि यहाँ से इंडियन प्लेट जब आके टकराई तो इन सब पहाड़ों का या ज्वालामुखियों का इस तरह से उद्भव हुआ। ठीक है, चलिए, तो ये अब हिमालय हम पढ़ रहे हैं तो हिमालय की उत्पत्ति का थोड़ा सा जल्दी से देख लेते हैं किस तरह से ये इंडियन प्लेट आकर टकराई। पहले बीच में एक था टेथिस सी और यहाँ पर था यूरेशियन प्लेट। जब आकर टकराई तो हिमालय का निर्माण हुआ। वो क्यों हुआ? क्योंकि कॉन्टिनेंट और कॉन्टिनेंट यानी महाद्वीप और महाद्वीप की टक्कर हुई, एक अभिसरण सीमा बनी और यहाँ से ये पहाड़ जैसे कुछ उठ गए। इस उच्च भूमि को आप देख सकते हैं। यहाँ पर भी एक और बहुत बढ़िया ही चित्र बना है और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये हिमालय यहाँ पे बना तो यहाँ की पूरी जो एक पठार बन गया ऊंचा सा, उसे हम कह रहे हैं टाइबेटन प्लेट्यू, जो यूरेशियन प्लेट पर है, और यह इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट। समझ में आया? ये फिर से रिवीजन मैंने करा है थोड़ा सा। चलिए इसका देख लेते हैं हम east west division of the great Himalayas. ऊपर का हिस्सा आप काराकोरम रेंज है, लेकिन इसका जब हिमालय शुरू होगा तो हिमालय यहाँ से है, यहाँ से यहाँ तक का हिस्सा है वेस्टर्न यानी पश्चिमी हिमालय। ये बीच का हिस्सा है सेंट्रल, जिसमें काफ़ी कुछ नेपाल का हिस्सा और उत्तराखंड का हिस्सा आ जाता है। ये हो गया आपका सेंट्रल या मध्य हिमालय, और यहाँ से सिक्किम से लेके अरुणाचल प्रदेश तक असम का कुछ हिस्सा, ये हो गया आपका ईस्टर्न यानी पूर्वी हिमालय। तो हमने कैसे देखे ये ईस्ट वेस्ट डिवीजन, इधर हो गया वेस्ट। हमेशा मैं बताता हूं आपको दिशाओं का ज्ञान बहुत अच्छे से रखना है। ये हो गया ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ, तो north east east west south news.
चलिए ये अब देखते हैं हम इसका नॉर्थ साउथ डिवीजन। जैसे हम ऊपर से नीचे आएंगे नॉर्थ से साउथ की तरफ तो किस तरह से डिवीजन। अभी हमने ईस्ट वेस्ट देखा है ना, इस तरह से इधर और इधर, मतलब हॉरिजॉन्टल डिवीजन देखा हमने, क्षैतिज। अब ऊर्ध्वाधर या लंबवत या vertical division, north south division देख लेते हैं। तो ये ऊपर का हिस्सा एक आप देख सकते हैं, इधर फिर दूसरा कलर और ये तीसरा कलर, ये तीनों को अलग अलग नाम दिया गया है। ये चेन ऑफ माउंटेन्स यानी महा श्रृंखला है ये। तो जो ऊपर का हिस्सा है सबसे चौड़ा, सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा दुनिया का जो पर्वत श्रृंखला है वो है द ग्रेट हिमालय, यानी महान हिमालय, वृहत हिमालय। उसके बाद में है लेसर हिमालय, इधर वाला हिस्सा, बीच वाला हिस्सा, ठीक है। और सबसे नीचे है शिवालिक्स, जिसकी हाइट थोड़ी सी कम है। जब मैं डिटेल में आपको indian geography पढ़ाऊंगा तो इनके एक एक डिटेल्स हम देखेंगे। अभी आप सिर्फ समझ लीजिए कि कहां पर कैसा है भारत। अब इनके अगर कुछ माउंटेन रेंजेस की बात की जाए तो ये ऊपर काराकोरम है, इसके नीचे है लद्दाख, फिर है जास्कर, यहाँ है पीर पंजाल, इधर है कैलाश पर्वत जहाँ से निकलता है, जहाँ से मानसरोवर लेके और इंडस और ब्रह्मपुत्र जैसी नदियाँ जहाँ से निकलती हैं। ये पूरी ग्रेट हिमालय की रेंज है। ज़्यादा डिटेल अभी नहीं देखना है हमें, ठीक है। चलिए तो अब हम फिर से देखते हैं जो बेसिक डिवीजन वाला हमारा मैप था। हमने हिमालय यानी माउंटेनियस रेंज या पर्वतीय जो क्षेत्र था उसे कवर किया है। कहाँ कहाँ था? मोस्टली कुछ स्टेट्स हल्के से मैं बताया तो जम्मू कश्मीर, फिर यहाँ पे आपका हिमाचल प्रदेश, इधर हो गया उत्तराखंड, यहाँ हो गया सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, और यहाँ पे जितने भी प्रदेश हैं सभी इसमें आते हैं, ठीक है। अगला जो है हमारा क्षेत्र वो है प्लेन्स का। तो चलिए प्लेन्स देखते हैं। ये है इंडो गैंगेटिक प्लेन, ये पूरा का पूरा हिस्सा आप देख सकते हैं ऊपर और नीचे के जो प्लेन्स हैं, अभी क्योंकि मैं सिर्फ प्लेन्स की बात, मैदानों की बात कर रहा हूँ इसीलिए इन्हें दिखाया, लेकिन इन दोनों का अलग अलग डिवीजन हम देखेंगे। अभी हम सिर्फ नॉर्दर्न प्लेन्स पर अपना फोकस रखते हैं। तो ये है द नॉर्दर्न प्लेन्स, है ना, उत्तरी मैदान जो समतल भूमि है। देख सकते हैं आप यहाँ से पूरा ये गंगा का मैदान है, यहाँ से यहाँ पे पंजाब रीजन, राजस्थान और इधर पूरा इंडस वाला मैदान है, इंडो गैंगेटिक प्लेन। अगर हम पाकिस्तान के इस प्लेन्स को भी ऐड कर दे तो पूरा का पूरा इंडो गैंगेटिक प्लेन यहाँ से कहलाता है। यहाँ पे इधर से ब्रह्मपुत्र निकलती है, इधर से एंटर करती है और ये असम और यहाँ से आते हुए एक डेल्टा का निर्माण करती है, ठीक है। ये है इंडो गैंगेटिक प्लेन, दुनिया का सबसे ज़्यादा घनत्व वाला जो रीजन है, जो क्षेत्र है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी यहाँ पर है, ठीक है। और इसमें एक और चीज़ देखने वाली बात है कि क्योंकि हालांकि ये नदियाँ यहाँ पे हैं काफ़ी ज़्यादा, ये नदियों के डिपोजिशन से बना है, लेकिन फिर भी यहाँ पे बहुत बड़ा एरिया जो है ना वो डेजर्ट है या मरुस्थल भी है, ठीक है। चलिए आपको प्लेन्स का अंदाज़ा हो गया है। तो अब हमारा ये दूसरा रीजन खत्म हुआ। अब देखते हैं थोड़ा सा ये बीच वाला सेंट्रल हाईलैंड यानी मध्य उच्च भूमि आखिर है क्या। तो ये है मध्य उच्च भूमि, जहां पर आपका आता है अरावली पर्वत श्रृंखला रेंज, जो गुजरात से लेकर दिल्ली तक जाती है, और जो हमारा राष्ट्रपति भवन है वो भी इसी के एक एज पर है।
ठीक है, आपने सुना होगा रायसेना हिल्स, रायसेना वो हिल्स जो है वो इसी का एक आखिरी एज है अरावली का। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे विंध्यन पर्वत श्रृंखला है और ये बीच में है मालवा प्लेट्यू और दूसरे हाई लैंड्स जो भी हैं, जहाँ पे आपके बुंदेलखंड प्लेट्यू आता है, सेंट्रल हाईलैंड्स आते हैं, तो ये सब वो एरिया है। ठीक है, इसके बाद में जो अगला हिस्सा है, एक सेकंड आपको पीछे ले जाता हूँ, ये हिस्सा अब मैं थोड़ा सा ये वाला हिस्सा कवर करूंगा डेक्कन प्लेट्यू का। तो ये है डेक्कन प्लेट्यू, है ना। ये पूरा कैसे बना है अभी आपको आगे बहुत बढ़िया सा चित्र मैं बताऊंगा। यहाँ पे नर्मदा वैली है, सौराष्ट्र का पेनिनसुला प्लेट्यू है, यहाँ पर थोड़ा सा धारवाड़ का रीजन है, यहाँ पे बस्तर। तो इस तरह से ये डेक्कन प्लेट्यू जो है, ये दक्कन का पठार, ये पूरा बना है। आप जानते हैं कि जो लावा निकला था रियूनियन आइलैंड आइलैंड्स के ऊपर से जब भारत की प्लेट गुजरी थी, तो उस लावा से ऐसी परतें बनी है यहाँ पर। एक बार और देख लेते हैं, ये है अलग अलग और डेक्कन ट्रैप्स के फोटोग्राफ्स। अब एक चीज़ आपको देखने लायक है इसमें, यहाँ पर गुजरात का थोड़ा सा हिस्सा जो कई बार मिस कर देते हैं, यहाँ पर ये पूरा महाराष्ट्र से लेके एमपी से लेके तेलंगाना, कर्नाटका का ऊपरी हिस्सा, ये सब यहाँ पर डेक्कन प्लेटू में आता है। एक छोटा सा हिस्सा जो, जो कई बार हम लोग मिस कर देते हैं वो है इधर मेघालय का हिस्सा। मेघालय भी डेक्कन या हम कहें कि पेनिनसुलर प्लेटू का एक पार्ट है। जो पेनिनसुलर इंडिया है, पेनिनसुलर ये होता है ना नीचे वाला हिस्सा, इसी का एक पार्ट है। और ये इससे अलग हुआ है मालदा गैप से, यहाँ से। ठीक है, ये आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे बताना था। कई बार इस पर प्रश्न आता है कि ये मेघालय का जो है वो रीजन वो हिमालय के क्षेत्र में आता है या फिर मैदानी क्षेत्र में आता है या फिर इस पेनिनसुलर क्षेत्र में आता है। तो आंसर आपको मिल गया। अब ये अगेन फिर से जब भारत, भारतीय प्लेट उपमहाद्वीप इस तरह से ऊपर आया तो ये रीयूनियन आइलैंड्स के ऊपर से गुजरा, जहां पर बहुत सारे ज्वालामुखी उस वक्त एक्टिव थे और उन ज्वालामुखियों से बहुत सारा यहाँ से ज्वाला निकल के एक एक परत जमती गई कई साले कई सारे मिलियंस ऑफ ईयर्स में, और यहाँ पर डेक्कन प्लेट्यू या दक्कन के पठार का निर्माण हुआ। ठीक है, क्लियर? ये थोड़ा सा आपको रिविजन कर दिया मैंने। फिर आए हमारे अब डेक्कन प्लेटू के इंपॉर्टेंट दो चीज़ें हैं, वो है या फिर हमारे पेनिनसुलर प्लेटू के वो है वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स। ठीक है, वेस्टर्न घाट ज़्यादा ऊंचे हैं, इसकी हाइट काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वर्षा वन है, बहुत सारे बायोडाइवर्सिटी का हॉटस्पॉट है। वो डिटेल हम indian geography में वैसे भी देखेंगे। आप बस ये देख लीजिए, ये है नॉर्दर्न वेस्टर्न घाट, यहाँ सेंट्रल और नीचे जो सबसे ज़्यादा ऊंचाई भी आती है यहाँ पर अनईमुड़ी जो सबसे ऊंचा इसका पहाड़ है 2615 मीटर, और सबसे ज़्यादा वर्षा भी यहाँ पर होती है केरला के क्षेत्र में। वैसे ही ईस्टर्न आपके जो घाट्स हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र हैं, वो काफ़ी छोटे हैं हाइट में वेस्टर्न घाट से। वेस्टर्न घाट्स की हाइट काफ़ी ज़्यादा है और ये काफ़ी कटे छटे हैं, मतलब बीच में बहुत सारे गैप्स हैं, नदियों ने इसे काट दिया है काफ़ी जगह पर। ठीक है, और अब ये उड़ीसा से लेके तेलंगाना, आंध्रा और तमिलनाडु, कर्नाटका तक चलते हैं। अब आप मुझे बताइए कि वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स कहाँ पर मिलते हैं, ये आप मुझे बताइए। ठीक है, किस पहाड़ी में मिलते हैं?
तो फिर से अब हमने क्या क्या देख लिया, फर्स्ट ये रीजन देख लिया, सेकंड प्लेन्स देख लिया, थर्ड हाईलैंड्स देख लिया, डेक्कन वाला ये पेनिनसुलर प्लेट्यू का रीजन देख लिया, फिर हमने घाट्स भी देख लिया। अब आगे हमारा है कोस्टल प्लेन्स, यानी जो तटीय क्षेत्र हैं वो वाले तटीय मैदान एक तरह से। इसमें आप एक खासियत देखेंगे कि जो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स हैं यानी पश्चिमी जो तट हैं और पूर्वी, इन दोनों में फ़र्क ये है कि पूर्वी ज़्यादा अच्छे से डेवलप्ड है, है ना, और ये बहुत ही पतले, बहुत सक्रिय, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी कम जगह है। वेस्टर्न घाट्स एकदम बिल्कुल यहाँ से मिले हुए हैं जो पर्वत है, ठीक है। तो ये हमारे कोस्टल प्लेन्स। अब कोस्टल प्लेन्स की कुछ खासियत है वो मैं आपको अभी बताता हूँ आगे। एक बार कोस्टल स्टेट्स आप देख लीजिए कौन कौन से हैं। कई बार इसमें से भी प्रश्न आते हैं कि इनमें से कौन से नहीं है, ऐसा हमें पहचानना पड़ता है। तो गुजरात में इंडिया की सबसे बड़ी कोस्ट लाइन या तटरेखा वो गुजरात में है। और क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे बड़ी तटरेखा कौन सी है, किस देश की है? आप बताइए मुझे कमेंट में अगर आपको पता हो तो, मैं इसका आंसर आपको बाद में बताऊंगा। उसके बाद आता है महाराष्ट्र, फिर आता है कर्नाटक, केरला, यहाँ पर आता है फिर बे ऑफ बंगाल की तरफ तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, यहाँ से तेलंगाना अब अलग हो चुका है, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। इसके साथ ये कोस्टल स्टेट्स हमारे खत्म होते हैं। अब जो पूर्वी तट की मैं बात कर रहा था, ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स की, वहाँ की खासियत है वहाँ के डेल्टास। जो वेस्ट के कोस्टल प्लेन्स है वहाँ डेल्टा नहीं बनते, बहुत ही कम जगह पे नदियाँ बह के जाती हैं, ज़्यादा उनमें डिपोजिशन नहीं होता है। वहाँ पर बनते हैं एस्चुरीज, ठीक है। वहाँ पे सबडक्टेड एक तरह से जो नदियों का मुख है, नदी मुख, वो नीचे है, समुद्र तल से नीचे है, और यहाँ पर ज़्यादा हाइट नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ऐसे स्लैंटेड स्लोप, बहुत ही आ, कह सकते हैं कि इसका जो एंगल है स्लोप का वो बहुत कम है। तो यहाँ पर आराम से नदियाँ बह के आती हैं, काफ़ी सारा अपने साथ अवसाद या डिपोजिशन लाती है और यहाँ पर डिपॉजिट करती है, ऐसे डेल्टा बनाती है इस तरह से। तो यहाँ की आप ये जो देखते हैं ना, ये देखिए, यहाँ देखिए, ये यहाँ पे जो निकले हुए क्षेत्र है ये डेल्टा के क्षेत्र हैं, यहाँ पे बहुत सारी नदियाँ आके अपना गाद जमा करती हैं, ठीक है। ये है फर्क दोनों में, ईस्ट और वेस्ट कोस्ट प्लेन्स में। एक बार कावेरी बेसिन में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से कावेरी रिवर यहाँ से निकलती है कर्नाटका से और आती हुई। इससे रिलेटेड बहुत एक इशू भी चल रहा है, आप जानते हैं सुप्रीम कोर्ट में भी काफ़ी बार इसका केसेस चलते रहे हैं, जो तमिलनाडु और कर्नाटका के बीच की लड़ाई है। तो ये देखिए कावेरी ने कितना बड़ा एक डेल्टा बनाया, बहुत बड़ा एक फर्टाइल प्लेन यहाँ पर बना दिया है, और इसकी वजह से तटरेखा भी आप देख सकते हैं कैसे आगे खिंची हुई है भारत की यहाँ पे, ठीक है। ये आपको एक डेल्टा के बारे में थोड़ा सा मुझे बताना था। अब जो मैंने आपसे प्रश्न किए थे या बताए थे, आपको शेयर किए थे, उसके आंसर देख लेते हैं। तो जो आर्टिफिशियल लेक है इनमें से कोडईकनाल, कोल्लेरू, नैनीताल, रेणुका, कोडईकनाल उसका सही आंसर है। Kodaikanal is an artificial lake जो पहाड़ पर है, यूपीएससी में पूछा गया प्रश्न है ये। फिर दिल्ली से सबसे करीब कौन सा वो शहर है लॉन्गिट्यूड पर? तो अगर मैं यहाँ पे भारत का एक ऐसी रफ नक्शा बना दूं कुछ इस तरह से। तो यहाँ अगर दिल्ली है तो बेंगलुरु या फिर आपका हैदराबाद या नागपुर या पुणे, इनमें से कौन सा सबसे, तो बेंगलुरु सबसे ज़्यादा लॉन्गिट्यूड के हिसाब से इसके करीब है। ठीक है, सही आंसर है बेंगलुरु। फिर सदर्न मोस्ट सिटी, तो ये एक बार मैं पेनिनसुलर प्लेट्यू बनाता हूँ। अब यहाँ पर है बेंगलुरु सेंटर में और यहाँ पर है, सॉरी यहाँ पर है चेन्नई। तो बेंगलुरु का जो लेटीट्यूड है थोड़ा सा नीचे है, बेंगलुरु सबसे दक्षिणतम है इन सब देशों में से, शहरों में से। फिर कौन सी नदियाँ डेल्टा बनाती हैं, तो गोदावरी। अब फिर से मैं एक बार आपको उस पेनिनसुलर प्लेट्यू को बना के बताता हूँ। ठीक है, यहाँ से निकलती है नर्मदा, इधर आकर गिर जाती है अरेबियन सी में। फिर गोदावरी कहीं यहाँ से निकलती है, इधर आती है। फिर नेक्स्ट कौन सी रिवर है, कृष्णा यहाँ पे, और कावेरी यहाँ पर बनाती है। तो ये जो ईस्टर्न कोस्ट मैंने आपको बताया था, ईस्ट के कोस्ट पर, पूर्वी तट पर डेल्टा का निर्माण होता है, जबकि पश्चिमी तट पर क्या होता है, एस्चुरी का निर्माण होता है। ठीक है, ज्वार नद मुख जिसे हम कहते हैं। तो सही आंसर क्या होगा, Godavari, Krishna and Kaveri. One, three and four is the right answer. ठीक है, आप बताइए मुझे आपको कैसा लगा ये लेक्चर हमारी मैप सीरीज का, आपकी डिमांड पर मैं लेकर आया था। askcse करके जो हमारा ग्रुप है टेलीग्राम का, उस पर आप ज्वाइन कर लीजिए। बहुत ही ज़्यादा वहाँ पर एक्टिविटी अभी चल रही है, कई सारे क्विजेस चल रहे हैं और आपके साथ हम पीडीएफ शेयर करते हैं और आपको गाइड करते हैं। यूट्यूब चैनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए दोस्तों, तभी आप हमसे जुड़े रहेंगे, वरना इतने सारे आपके ऑलरेडी चैनल्स में आप जुड़े होंगे तो ये वीडियोस कहीं खो जाते हैं। और अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर तो बनता है बिल्कुल। चलिए, thank you so much for joining on CSE। See you next time. आपको जो भी डिमांड है अगली वो हम फुलफिल करेंगे, किस तरह की मैप्स आप पढ़ना चाहते हैं। Thank you so much.